मन्पर्द उपस्तित, सभी महानुभाव, देवियों और सर्जनों आज हम सब के प्रेणा स्रोत, उज्य बापो और लाल बाहदुर सास्त्री जी की जन्मजैन्ती है कल एक अक्तूबर को राजस्तान सहीत पुरे देश ने स्वच्छता को लेकर एक बहुत बड़ा कारिकम किया मैं स्वच्छता अभियान को जनांदोलन बना देने के लिए सभी देश वाच्यों का आभार रिव्यक्ट करता हूँ साथियों पुझ्य बापू स्वच्छता स्वावलंबन और सर्वसपरसी विकास के बहुत आगरही थे बीते नव वर्षों में बापू के इनी मुल्यों को देश ने बहुत अधिक विस्तार दिया है आज चितोड़ घड़ में 7200 करोड रुपिय के जिन प्रोजेश का सुभारंभ हुआ है उसमें भी इसका प्रतिविम्ब है साथियों गैस बेज एकॉनमी का आधार मजबूत करने के लिए देश में गैस पाइपलाइन नेट्वर्क बिछाने का अभुत पुर्व अभियान चल रहा है मैसाना से भटिंडा तक की गैस पाइपलाइन बिछाई जा रही है इस पाइपलाइन से पाली हनवानगर सेक्शन का आज लोकारपन किया गया है इससे राजस्तान में इंडस्त्री का विस्तार होगा हजारों नए रोजगार बनेंगे इससे बेहनों के कीचन में पाइप से सस्ती गैस पहुचाने का हमारा अभियान भी तेज होगा साथियों आज यहां रेलवे और सडक से जुड़े महत्वपन प्रोदेश का लोकारपन भी हुआ इन सारी सुविधाओं से मेवार की जनता का जीवन आसान होगा यहां रोजगार के नए आउसर बनेंगे ट्रीपल आईटी का नया केंपस बनने से एजुकेशन हब के रुपे कोटा की पहचान और ससकत होगी साथियों राजस्तान वो प्रदेश है जिसके पास अतीत की विरासत भी है वर्तमान का सामर्थ भी है और बविश्य की संभावनाए भी है राजस्तान की ये त्री शक्ती देश का सामर्थ भी बढ़ाती है अभी यहां नाथ द्वारा टूरिस्ट इंटर्प्रेशन एवं कल्ट्रल सेंटर का लोकारपन हुआ है ये जैपूर में गोविन देव जी मंदीर सीकर में खाटू शाम मंदीर और राज समंध में नाथ द्वारा के परियतन सरकीट का हिस्सा है इससे राजस्तान का गवरों भी बढ़ेगा और परियतन उद्योग को भी बहुत लाब होगा साथियों चित्तोर गड़ के पास भगवान कर्ष्ट को समर्पित सावलिया सेट मंदीर भी हम सभी की आस्था का केंद्र है हर साल यहां लाखों स्रधालों सावलिया सेट जी के दर्शन के लिए आते हैं व्यापारियों के बीच भी इस मंदीर का विशेद महत्व है भारत सरकार ने स्वदेश दर्शन योजना के तहट सावलिया जी के मंदीर में आधुनिक स्वदाओं को जोडने का काम किया है करोरो रुपिय खर्च करके यहां बाटर लेजर शो टूरिस्ट फैसिलिटी सेंटर MP थीएटर, कैफेटेरिया जैसी अनेज सुविधाएं बनाई गई है मुझे भी स्वास है कि इससे सावलिया सेट के भक्तों की सहुलियत और बड़ेगी साथियों राजस्तान का विकास भारत सरकार के लिए बहुत बड़ी प्रात्मिक्ता है हमने राजस्तान में एक्ष्प्रेस वे हाइवे और रेलवे जैसे आधुनी इंफ्रासेक्टर पर बहुत फोकस किया दिलनी मुंबई एक्ष्प्रेस वे हो या अमरिश्वर जामलगर एक्ष्प्रेस वे ये राजस्तान में लोजिस्टिक से जुड़े सेक्टर को नई शक्ति देने वाले हैं अभी कुछ दिन पहले ही उदैपूर जैपूर वंदे भारत ट्रेन भी शुरू हुई है राजस्तान भारत माला परियोजना के सब्से बड़े जाभार्जियों से में भी एक महत्वपुन राज्य है साथियो राजस्तान का इत्यास हमें सिखाता है कि हमें वीरता वईभव और विकास को एक साथ लेकर आगे बढ़ना चाहिए आज का भारत भी इसी संकल्प को लेकर के आगे बढ़ रहा है हम सब के प्रयास से विख्षिज भारत के निर्मान में जूटे हैं जो खेत्र जो वर्ग अतीत में बंचीत रहे गए पिछडे रहे गए आज उनका विकास देश की प्राफिक्ता है इसलिए बिते पाँच वर्षों से देश में आकांग्थी जीला प्रोग्राम सफलता के साथ चल रहा है मेवार के राजस्तान के भी अनेक जीलों का इस अभ्यान के तहर विकास किया जा रहा है अब तो केंदर सरकार इस कारकम को एक कदम आगे लेकर चली गई है अब हम आकांग्थी ब्लॉक्स की पहचान कर उनके तेज विकास पर फोकस कर रहे हैं आने वाले समय में इस अभ्यान के तहर राजस्तान के भी अनेक ब्लॉक्स का विकास किया जाएगा बंचीतों को वरियता इस संकर पो लेकर के केंदर सरकार ने वाइबरेंट विलेज प्रोग्रेम भी शुरू किया है जिन सीमावरती गाओं को इतने सानों तक हमने आखरी गाओं माना जाता है अब हम उन्हें पहला गाओं मानकर विकास कर रहे हैं इसका बहुत अधिगलाब राजस्तान के दर्जनों सीमावरती गाओं को मिलना तैय है मैं ऐसे ही विशों पर अपसे कुछ मिनिट बात और विस्तार से ज़रा खुले मैदान में बात करने का और मज़ा होता है यहां कुछ मंदनों पर बंदेर है ना पड़ता है तो काफी बाते वहाँ करूंगा राजस्तान के विकास के हमारे संकल्पकों को तेजी से सिद्धी मिले इसी कामना के साथ मेवार वास्यों को नए प्रोजेश के लिए अनेक अनेक बधाई देता हूँ आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद